हेलो एवरीवन, स्वागत है एक बार फिर से आप सभी का मेरे यूट्यूब चैनल में। तो आज बारिश का मौसम है और बारिश के मौसम में पकौड़े खाने का मन है, तो आज मैं बना रही हूँ पकौड़े। वैसे तो मैं छः तरीके के पकौड़े बना रही हूँ, लेकिन आपके साथ ये शेयर करूँगी मैं बैंगन और पालक के पकौड़े की रेसिपी, क्योंकि मैं बाकी सब की रेसिपी आप सभी के साथ पहले भी शेयर कर चुकी हूँ। तो चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं। मैं आपको दिखा देती हूँ कि आज मैंने किस तरीके से कितने तरीके के पकौड़े बनाए हैं। ये देखिए, मैंने आलू, प्याज, हरी मिर्च, बैंगन और देखिए गोभी को मैंने उबाल लिया है, गोभी और पालक। तो मैंने ये छः तरीके के पकौड़े बनाए हैं। बाकी के पकौड़े की रेसिपी पहले वीडियो मेरी आ चुकी है, तो आज मैं बैंगन और पालक की वीडियो आप सभी के साथ शेयर करूंगी। ये देखिए, बैंगन के इस तरीके से बड़े-बड़े स्लाइस काट लेने हैं, ना ही बहुत ज़्यादा बारीक करने हैं, ना ही बहुत ज़्यादा मोटे रखने हैं। तो बैंगन हमारा तैयार है। तो अब हम पालक काट लेते हैं। पालक को बिल्कुल बारीक बारीक मैं काट लूँगी इस तरीके से। जितना बारीक आप पालक काटेंगे उतने क्रिस्पी, उतने अच्छे आपके पकौड़े बनेंगे। ये देखिए, मैंने काट लिया पालक को। तो अब हम अपना पेस्ट तैयार कर लेते हैं। बेसन डाल लिया है मैंने, एक भगोने में बेसन ले लिया है। अब बेसन में डाल लूँगी सारे मसाले। सबसे पहले डाल दूँगी नमक, बेसन के हिसाब से नमक डालना है। अब डाल दूँगी इसमें हल्दी, थोड़ी सी डाल दूँगी कसूरी मेथी। अब डाल देंगे इसमें हींग, थोड़ा सा डाल दूँगी साबुत धनिया। देखिए, साबुत धनिया का फ्लेवर बहुत ही अच्छा आता है पकौड़ों में, तो साबुत धनिया ज़रूर डालिए। ये डाल दिया मैंने थोड़ा सा गरम मसाला। अब इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे और इसमें पानी डालकर इसका एक पेस्ट तैयार कर लेंगे। कि अगर आप लोग लाल मिर्च खाते हैं तो आप लाल मिर्च भी यूज कर सकते हैं। देखिए, पेस्ट को बहुत ज़्यादा पतला नहीं रखना है और ना ही बहुत ज़्यादा गाढ़ा रखना है, लेकिन इस तरीके का पेस्ट रखना है कि आपके जो बैंगन के स्लाइस हैं उन पर अच्छे से पेस्ट ये लिपट जाए। तो अभी मैं आपको दिखा दूंगी किस तरीके का बेसन तैयार करना है। बेसन को घोलने के बाद 10 से 15 मिनट के लिए रेस्ट के लिए रख दीजिए, तो पकौड़े बहुत ही अच्छे बनते हैं। अब हम बेसन को घोलकर रेस्ट के लिए रख देंगे और तब तक हम अपने पालक के पकौड़ों की तैयारी कर लेंगे। देखिए, पालक को मैंने छलनी में अच्छे से धो लिया था। अब पालक को एक बाउल में डाल लूँगी और इसमें डाल दूँगी काट के एक हरी मिर्च। बिल्कुल बारीक बारीक हरी मिर्च काट लेते हैं। अगर आपको प्याज पसंद है तो आप प्याज भी काट कर डाल सकते हैं। मैं प्याज का यूज़ नहीं कर रही हूँ यहाँ पे, क्योंकि मैं प्याज के पकौड़े अलग से बना रही हूँ। अब इसमें डाल देंगे हम बेसन। ये 4 से 5 चम्मच मैंने बेसन डाल दिया है। अब इसमें डाल दूँगी नमक, हल्दी।
थोड़ी सी हींग। देखिए हींग बहुत अच्छा फ्लेवर आता है हींग का। ये गरम मसाला तो हींग ज़रूर डालिए और अच्छे से मिक्स कर देंगे हाथों से। और इसमें डाल दूँगी थोड़ा सा साबुत धनिया। देखिए हलवाई के पकौड़े की यही सीक्रेट होती है कि जब भी वो पकौड़े बनाते हैं साबुत धनिया ज़रूर डालते हैं। तो आप भी साबुत धनिया डालकर एक बार बनाकर देखिए, पकौड़े बहुत टेस्टी लगते हैं। अब मैंने साबुत धनिया डाल दिया, अच्छे से मिक्स कर दूँगी और इसका एक डो तैयार कर लेंगे हम। अब ये डो तैयार हो गया है हमारा। अब ये देखिए हमारा पेस्ट भी तैयार है पकौड़े तलने के लिए। देखिए अच्छे से फूल गया है। तो अब हम एक लोहे की कढ़ाई ले लेते हैं, उसमें चढ़ा देंगे सरसों का तेल। अब तेल को अच्छे से पका लेंगे और पकाने के बाद हम उसमें अपने पकौड़े तलेंगे। तो तेल देखिए हमारा पक गया है। तो अब हम सबसे पहले डाल देंगे बैंगन के पकौड़े। इस तरीके से बैंगन की स्लाइस को अच्छे से डुबो लेना है और उस पर बेसन लपेटते हुए इस तरीके से छोड़ देना है। ये देखिए कितना अच्छा हमारा बेसन का पेस्ट है कि बहुत ही अच्छे से ये बैंगन के साथ चिपक गया है। अब ये मैंने बैंगन डाल दिए, तो अब डाल दूँगी इसमें, इसी में डाल दूँगी मैं बैंगन पालक के पकौड़े। ये देखिए बैंगन के स्लाइस बड़े हैं तो दो ही पकौड़े आ रहे हैं, तो पालक के हम इस तरीके से उसमें साथ ही डाल देंगे तीन से चार पकौड़े। ये देखिए अब दोनों तरफ से अच्छे से सेकते हुए इन पकौड़ों को तल लेंगे। अब हमें अपनी गैस को मीडियम रखना है और मीडियम गैस पर दोनों तरफ से चलाते हुए अच्छे से गोल्डन होने तक फ्राई कर लेने हैं अपने पकौड़े। ये देखिए अब हमारे पकौड़ों का कलर चेंज हो गया है, ये काफ़ी क्रिस्पी बनते हैं। ये देखिए तो अब हम इन्हें निकालेंगे एक पेपर पर, जिससे कि जो भी एक्स्ट्रा चिकनाई है वो पेपर सोख लेगा और हमारे पकौड़े हेल्दी और बढ़िया एकदम से। तो खाने के लिए तैयार हैं हमारे गर्मा गर्म पकौड़े। आप भी ट्राई कीजिए इस तरीके से पकौड़े बनाने की रेसिपी। और आप सभी को मेरी रेसिपी कैसी लगी कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिएगा। तो मैं प्लेट लगा रही हूँ। प्लेट में मैंने सबसे पहले रख दिया हरे धनिया की चटनी, टोमेटो केचप और लहसुन और आंवले की चटपटी चटनी। और इसके साथ मैं सर्व कर रही हूँ बैंगन और पालक के पकौड़े और मेरे और भी जो चार तरह के पकौड़े हैं वो भी। तो आप सभी भी ट्राई कीजिए इस तरीके से पकौड़े बनाने की रेसिपी। आपको मेरी रेसिपी कैसी लगी कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिएगा, वीडियो को लाइक कीजिएगा और अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। Thank you so much guys. कल फिर मिलेंगे एक नई वीडियो नई रेसिपी के साथ।